USDINR बहुत फेमस है currency trading में। फ्रेंड्स, इसमें दुनिया के इतने पैसे एक दिन में ट्रेड होते हैं कि आप इसका हिसाब लगा नहीं सकते। और ये बहुत सारे लोगों की डिमांड रही थी कि कोई स्टडी वाली कोई एक अच्छी सी यूएसडी की स्ट्रैटेजी आप लेकर आइए। आज जो हम स्ट्रैटेजी लेकर आए हैं, आप डेफिनेटली महीने के 35 से 40% अपने कैपिटल की कमाई कर सकते हैं और दो से ढाई महीने में अपना कैपिटल डबल कर सकते हैं। तो आज की स्ट्रैटेजी बहुत खास होने वाली है, अंत तक जरूर देखना। नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल MCX Khiladi. फ्रेंड्स, हमने एक स्ट्रैटेजी लेकर आए थे USDINR पर, आप लोगों ने बहुत पसंद किया और हमारे इस चैनल की सबसे बेस्ट वीडियो भी साबित हुई थी। हमने तभी समझ लिया था कि आप लोगों का currency में बहुत इंटरेस्ट है और इसीलिए आप लोगों की डिमांड भी रहती थी कि USDINR के ऊपर और भी स्ट्रैटेजीज लेकर आइए। तो आज हम रिसर्च करके एकदम सिंपल और इफेक्टिव स्ट्रैटेजी आप लोगों के लिए लेकर आए हैं जो कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं रखता है। एक छोटा सा बच्चा हो वो भी समझकर आराम से ट्रेड कर सकता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो काफ़ी स्पेशल होने वाली है और वीडियो के अंत में हम आपको एक ऐसी स्टॉप लॉस की ट्रिक बताएंगे, खास करके इस स्ट्रैटेजी के लिए जो आपको बड़ा प्रॉफिट भी दे सकती है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। फ्रेंड्स, हमारा चैनल नया है इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट रहती है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करिए, कमेंट्स करिए, क्योंकि इससे हमें भी प्रोत्साहन मिलेगा और हम आपके लिए और भी अच्छी अच्छी स्ट्रैटेजी अपने चैनल पर लेकर आएंगे। तो फ्रेंड्स, जरूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और चलिए आज की जो स्ट्रैटेजी है सबसे पहले हम समझ लेते हैं बोर्ड पर, उसके बाद चार्ट पर जाकर भी देख लेंगे कि ये किस तरह से वर्क करती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं USDINR की एक स्पेशल स्ट्रैटेजी। फ्रेंड्स, आपको USDINR का मंथली एक्सपायरी का चार्ट ओपन करना है। USDINR का मंथली एक्सपायरी का फ्यूचर का चार्ट ओपन करना है। आपको टाइम फ्रेम रखना है 15 मिनट का। अब इस 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर आपको सिर्फ दिन में एक बार ही ट्रेड करना है। सिर्फ दिन में आपको एक बार ही ट्रेड करना है। अब वो कैसे करेंगे वो देखते हैं। आपको क्या करना है, आपको नोटिस करना है 12 बजे की 15 मिनट वाली कैंडल। अब 12 बजे की 15 मिनट वाली कैंडल चार्ट पर कैसे दिखती है? चार्ट पे वो दिखती है बारह बज के पंद्रह मिनट के बाद में, क्योंकि 12 बजे तो वो कैंडल बनना स्टार्ट होती है। तो जो कैंडल 12 बजे बनना स्टार्ट होती है और 12:15 पे ख़त्म होती है, उस कैंडल का आप हाई और लो मार्क कर लेंगे। हाई और लो मार्क करना है। हाई ब्रेक होते ही आपको बाय कर लेना है 20 लॉट से ज़्यादा पर। 20 लॉट से आपको ट्रेड करना है। अब 20 लॉट्स के लिए आपको लगने वाले हैं यहाँ अड़तीस से चालीस हज़ार रुपये करीब। एक लॉट के लिए आपको कैपिटल चाहिए होता है 1800 से 2000 रुपये। तो इसी तरह से अड़तीस हज़ार से चार चालीस हज़ार तक का आपको यहाँ पे 20 लॉट पर कैपिटल होना चाहिए। तो आप उस दिन कितना प्रॉफिट या लॉस करेंगे अब वो देखते हैं। जब आप ब्रेकआउट पर बाई कर लेते हैं 20 लॉट पर, आपका स्टॉप लॉस ये वाला लो रहता है, लो स्टॉप लॉस रहेगा। आपका टारगेट कितना रहेगा, zero point zero five zero zero. आप इसको हिंदी में पाँच पैसा भी बोल सकते हैं। अगर 20 लॉट से आप ट्रेड कर रहे हैं और 5 पैसे का आपको प्रॉफिट होता है तो आपका प्रॉफिट कितना बनता है, ये बनता है हजार रुपए। ठीक है, अब आपने स्टॉप लॉस लगाया तो स्टॉप लॉस जरूर वो 200 इसके हिसाब से तो कम से कम इतना होगा, तो आपको नुकसान कितना होगा, चार सौ रुपए। ठीक है, अब आप ये सोच रहे होंगे चालीस हजार रुपए लगाकर दिन में हम सिर्फ हजार रुपए कमा रहे हैं, इससे कैसे कैपिटल डबल होगा? फ्रेंड्स, ये हमने एक सेफेस्ट टारगेट आपको बताया, ये सेफेस्ट टारगेट है। अभी हम इसके आगे की चीज भी आपको बताने वाले हैं कि आप बड़ा प्रॉफिट कैसे करने वाले हो। अब हम बाई साइड का देखें, सेम सेल साइड का भी ये रहेगा। जैसे ही नीचे ब्रेक किया तो आप सेल कर दोगे, आपका पहला ये टारगेट रहेगा और आप हज़ार रुपये तक का प्रॉफिट बुक कर लोगे। आपका नुकसान लगभग 200 से 400 रुपये का रहेगा, क्योंकि स्टॉप लॉस आपका यहाँ पे रहेगा तो ये 200 से 400 से ज़्यादा नहीं होता है। तो स्टॉप लॉस, और बहुत बड़ी कैंडल बनी तो आप छोड़ दीजिएगा, बस 200 से 400 पॉइंट का आपको स्टॉप लॉस रहना चाहिए। मीन तो जब ये वाली ट्रेडिंग आप रेगुलर करते हो फ्रेंड्स, किसी किसी दिन में ये 2-3 कैंडल ही है जो 15 मिनट की, वो इतनी बड़ी बनती है कि ये वाला जो टारगेट है कभी-कभी ये ऐसा भी हो जाता है कि 10 पैसा, हम 5 पैसे के पीछे जा रहे थे, अब 10 पैसा, 15 पैसा, 20 पैसा, 60 पैसा, 50 पैसे के भी प्रॉफिट होते हैं। और वो प्रॉफिट कैसे गेन करने हैं वो भी हम वीडियो के लास्ट में आपको बताने वाले हैं। तो ये सिंपल टेक्निक है कि ऊपर ब्रेक हुआ तो आप इतने टारगेट के लिए जाओगे, स्टॉप लॉस नीचे लगाओगे, नीचे ब्रेक हुआ तो सेल करोगे, ए टारगेट के लिए सेफेस्ट के लिए जाओगे, स्टॉप लॉस यहाँ पे लगाओगे। फ्रेंड्स, आपका अगर 10 ट्रेड में 5 ट्रेड भी स्टॉप लॉस हिट होता है तो डरने की जरूरत नहीं है। यहाँ 200 से 400 पॉइंट के आपके स्टॉप लॉस हिट हो रहे हैं और प्रॉफिट कितना हो रहा है, प्रॉफिट आप 1000 पॉइंट का एक बार में उठा रहे हो तो डेफिनेटली आपको प्रॉफिट होने वाला है। सेकंड थिंग, अब आपके दिमाग में ये भी सवाल आता होगा कि अरे ब्रोकरेज कितना लगता होगा, ब्रोकरेज तो बहुत लगेगा 20 लॉट पर। फ्रेंड्स, कुछ खास प्लेटफॉर्म हैं जैसे Zerodha, Upstox, Angel One वगैरह, वो कितने लॉट पर है उस पर नहीं चार्जेस लगाते हैं, वो ट्रेड पर लगाते हैं। चाहे आप कितने भी लॉट लो, वो आप पहला ऑर्डर कैसे लगा रहे हैं वो ऑर्डर पर होता है, ना कि लॉट साइज पर। तो 20 रुपये वन साइडेड लगता है, मीन्स 20 रुपये खरीदने के लिए, 20 रुपये बेचने के लिए लगता है। आप कितने भी लॉट ले लो, बस इतना ही चार्जेस है। और थोड़ा बहुत और भी टैक्सेस चार्जेस रहते हैं, 50-60 रुपये पकड़ के चलो खरीदने बेचने का, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं होता है, लेकिन प्रॉफिट का रेंज अच्छा है। अब आपका एक ये सवाल होगा कि ये ढाई महीने में कैसे डबल होगा। फ्रेंड्स, आप ही इमेजिन करिए कि जिसका स्टॉप लॉस इतना छोटा और टारगेट इतना बड़ा है, मतलब हज़ार रुपये का अगर टारगेट है और 200 से 400 पॉइंट का लॉस है और ब्रोकरेज मिला के चलिए कि 50 रुपये से 100 रुपये के बीच का, ठीक है, तो डेफिनेटली आपको प्रॉफिट हो रहा है। बहुत बड़ा प्रॉफिट तो नहीं हो रहा है, लेकिन आप समअप करोगे पूरा मंथली में सिर्फ एक ट्रेड कर कर, तो आप 35 से 40% अपने कैपिटल का कमा चुके होंगे। ये एक महीने का आप रिसर्च कर कर देखिए, एक बार पेपर ट्रेड करके देखिए। हम ये भी बताएंगे इसी स्ट्रेटेजी में कि आप बड़ा प्रॉफिट कैसे करोगे, वो वीडियो के लास्ट में बताएंगे। लेकिन अभी जो हमने आपको बताया है वो आप जरूर ट्राई करके देखिए एक महीने के लिए। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो Zerodha, Upstox, Angel One का हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। इंडिया के बेस्ट प्लेटफॉर्म है, इक्विटी हो, कमोडिटी हो, चाहे currency, आप उसमें Demat account ओपन करके मात्र एक ट्रेड करके हमारे साथ हमारे स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हो। और अगर आप सोशल मीडिया पे हमारे साथ में जुड़ना चाहते हो तो टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक का लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप सोशल मीडिया पर भी जुड़ सकते हो। फ्रेंड्स, अभी हमने बोर्ड पर समझा है, अब चार्ट पर चल के देखते हैं कि इसमें ट्रेड कैसे करते हैं।
फ्रेंड्स, ये हम USDINR का एक्सपायरी, लेटेस्ट एक्सपायरी जो मंथली है उसका चार्ट ओपन किया है। 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगाया है। हम देखेंगे 12 बजे की कैंडल पर क्या हो रहा है। तो ये बनी है 12 बजे की कैंडल, नीचे ब्रेक हुआ तो ऊपर में हम स्टॉप लॉस लगाएंगे। और आप सिंपल इसे देख लो, हम 5 पैसे के लिए जा रहे थे यहाँ पे तो 15-20 पैसे भी हमको मिल जा रहे हैं। मीन्स आपको 2 से 4 हज़ार रुपये का प्रॉफिट है। और आप स्टॉप लॉस अगर नोटिस करते हैं तो 2 पैसे का है या तो 4 पैसे का है, इतना छोटा सा स्टॉप लॉस है। यानी अगर आपको नुकसान होता है तो सिर्फ 200 से 400 रुपये का और प्रॉफिट होता है तो आपको दो से चार हज़ार रुपये का होता है। ये काफ़ी बड़ी कैंडल बनी है जो हमारे टारगेट से भी बड़ी है। हम ऐसी कैंडल बनने पर नहीं ट्रेड करेंगे क्योंकि हमको स्टॉप लॉस छोटा चाहिए, तो हमको छोटी कैंडल्स मिलनी चाहिए तभी हम ट्रेड करेंगे। ये देखिए, ये भी काफ़ी बड़ी बनती है, तो जब हमको बड़ी कैंडल मिलती है हम उसको छोड़ देंगे। हमको छोटी कैंडल चाहिए जो हमको दो सौ दो पैसे से चार पैसे का स्टॉप लॉस लगाने के लिए दे। तो बड़ी कैंडल ये मिली हमको छोटी सी कैंडल, और हम अगर इसको देखते हैं तो ये हमको तीन पैसे चार पैसे के पास में स्टॉप लॉस दे रही है और ये प्रॉफिट हमको दे देती है दस पैसे के आसपास में। तो फ्रेंड्स, ये स्ट्रैटेजी बहुत शानदार है। बस आपको ध्यान रखना है कि बड़ा स्टॉप लॉस मिल रहा है उस दिन आप छोड़ दो, और किसी दिन आपका स्टॉप लॉस अगर हिट भी हो जाता है, या आपने हाई लो मार्क किया बारह बजे की कैंडल को, नीचे स्टॉप लॉस लगाया, पाँच पैसे तो आपको मिल जाएंगे। मीन्स बीस लॉट से कर रहे हो तो आपको एक हज़ार रुपये तो आराम से मिल जाएंगे। तो ये इस स्ट्रैटेजी की खासियत है कि छोटा सा आपका स्टॉप लॉस है, किसी दिन स्टॉप लॉस हिट भी हो जाता है बाई चांस, तो दोबारा अगर चांस मिलता है तो फिर आप उसमें एंटर कर सकते हो। ये आपका हाई लो आपने मार्क किया, ऊपर ब्रेक हुआ और इसने आपको कम से कम पाँच पैसे प्रॉफिट तो दे ही दिए। तो इसी तरह से आपको ये नोटिस करना है कि बहुत बड़ी कैंडल ना हो। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी हमने हाई लो मार्क किया और इस कैंडल ने हमको कितना बड़ा प्रॉफिट दिया है, आप नोटिस करते हो तो ये हमको दस पैसा पंद्रह पैसे का भी प्रॉफिट ये दे दिया है। तो इसी तरह से आपको बारह बजे की कैंडल पर ध्यान रखना है कि वो छोटी बने, छोटी बने तो अच्छा मीन्स आपका स्टॉप लॉस के करीब रहे। अब यहाँ पर एक चीज़ आप नोटिस करो, अगर आप देखते हैं ऊपर ब्रेक करता है तो आपको वो पाँच पॉइंट तो दे ही देगा। स्टॉप लॉस आपने नीचे लगाया, पाँच पॉइंट वो आपको दे ही देता है। लेकिन एक टेक्निक है स्टॉप लॉस ट्रेलिंग की जो हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे, उसे अगर आप सीख गए तो आपका स्टॉप लॉस भी हिट होने के चांसेस कम हो जाएंगे और प्रॉफिट आपके बड़े हो जाएंगे। इसलिए उस टेक्निक को आप लोग ज़रूर देखना। यहाँ देखिए कितनी छोटी सी कैंडल बनी है बारह बजे के पास में, और हमने उसके हाई ब्रेक होते ले लिया, उसके लो पर हमने स्टॉप लॉस लगाया और नोटिस करो आप कितना बढ़िया इसने प्रॉफिट दिया है। तो रिस्क रिवार्ड रेशियो इसका अच्छा है। ये यहाँ पे भी देखिए हमने हाई लो मार्क किया, हाई ब्रेक हुआ इसका और ये हमको दस पैसे के आसपास का प्रॉफिट दे देता है।
तो काफ़ी सिंपल है, किसी किसी दिन जैकपॉट भी लगेगा और किसी दिन अगर स्टॉप लॉस हिट हो गया तो आप आप दोबारा एंटर भी कर सकते हो। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर भी नीचे ब्रेक हुआ, ऊपर स्टॉप लॉस लगाया, इजीली आपको पाँच पैसे प्रॉफिट वो दे देता है। यहाँ पे हाई लो का आपने मार्क किया, ये लो ब्रेक करके आपका स्टॉप लॉस हिट कर दिया एक बार, ठीक है, दोबारा इसने अपर चांस दिया। अब आप नोटिस करो कि कितना आपका स्टॉप लॉस गया और कितना इसने टारगेट दिया। बीस तीस पैसे का प्रॉफिट ये दे दे रहा है, तो काफ़ी काफ़ी अच्छा बड़ा प्रॉफिट दिया। मीन्स आपके 200 से 400 रुपये स्टॉप लॉस में गए और आपका प्रॉफिट इसने दे दिया पाँच से छः हज़ार का। अब यहाँ देखिए छोटी सी कैंडल बनी है, बहुत शार्पली ऊपर की साइड ब्रेक दिया, 20 से 30 पॉइंट। आप इतना लंबे देर अगर नहीं भी रुकते और बहुत जल्दी आप बुक भी कर लेते तो भी आपके पाँच पॉइंट तो पाँच पैसे तो कहीं नहीं गए, मीन से हज़ार रुपये तो कहीं भी नहीं गए। यहाँ पे भी अगर आप बुक कर लेते हो, इतना देर आप रुकते नहीं हो तो भी आपका आराम से प्रॉफिट होता है। तो फ्रेंड्स इसे आप लोग एक बार चार्ट ओपन करके चेक करिए आपको कैसा रिजल्ट मिल रहा है। ये देखिए ये छोटी सी कैंडल बनी है। हम याद रखेंगे कि स्टॉप लॉस हमें बड़ा मिले उस दिन हम छोड़ देंगे। मीन्स 12 बजे की कैंडल बड़ी बन जाती है, पाँच पैसे से बड़ी बन जाती है, तो हम उसको ट्रेड नहीं करेंगे, हमको छोटी कैंडल चाहिए। तो छोटी कैंडल जब जब हमको मिलती है, ये देखिए कितनी छोटी सी कैंडल मिली है और उसने हमको पाँच पैसा प्रॉफिट दे ही दिया नीचे की ओर। तो इसी तरह से हमको रोज़ 12 बजे ट्रेड लेना है। किसी दिन हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तब हम दोबारा एंट्री करने की सोचेंगे कि अगर फिर से ब्रेकआउट मिलता है तो, नहीं तो हम नहीं करेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी छोटी सी कैंडल मिली है, हम नीचे साइड में जाएंगे और कितना बढ़िया प्रॉफिट है। तो आप लोग इस स्ट्रैटेजी को ट्राई ज़रूर करना।
फ्रेंड्स अब वो स्टॉप लॉस ट्रेलिंग की टेक्निक बताते हैं जिस, जिससे इसी स्ट्रैटेजी में आप पाँच पैसे के लिए नहीं जाओगे, वहाँ आपको पचास पैसे भी मिल सकते हैं और एक रुपये भी मिल सकता है। तो किस तरह से वो हम ट्रेल करेंगे वो देखिए। अगर मान लो ये कैंडल बनी है और इसका हाई ब्रेक हो गया है, हाई ब्रेक होते ही जैसे ही आपने ट्रेड ले लिया, यहाँ पे ट्रेड ले लिया, आपका स्टॉप लॉस आपका यहाँ पे रहेगा या तो फिर आप यहाँ पे रख लीजिए, ठीक है। ये वाली कैंडल बनते ही अपने स्टॉप लॉस को यहाँ शिफ्ट कर दीजिए। फिर अगली कैंडल बनी, ये वाले स्टॉप लॉस को यहाँ पे शिफ्ट कर दीजिए। फिर अगली कैंडल बनी, ये वाले स्टॉप लॉस को यहाँ पर शिफ्ट कर दीजिए। फिर अगली कैंडल बनी, ये वाले स्टॉप लॉस को यहाँ शिफ्ट कर दीजिए। अब जब ये कैंडल नीचे आती है और ये स्टॉप लॉस हिट होता है तब तक फ्रेंड्स आपको एक बड़ा प्रॉफिट हो चुका होता है। अगर इस टेक्निक को आप यूज़ करते हैं स्टॉप लॉस ट्रेलिंग के लिए इस स्ट्रेटजी में, तो डेफिनेटली आप हज़ार रुपये नहीं, दिन के दो चार पाँच हज़ार रुपये भी आराम से कमा सकते हैं और आपका लॉस होने का चांस तो बहुत ही कम है और होगा भी तो छोटा सा। तो उम्मीद है फ्रेंड्स कि ये आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक करना, दोस्तों के साथ में शेयर भी कर देना और कमेंट्स करके बताना कि आप हमारे चैनल पर और किस तरह की वीडियोस या स्ट्रैटेजी देखना चाहते हैं। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो आपको नोटिफिकेशन पे मिलती रहे। अगली वीडियो लेकर फिर हाजिर हो जाएंगे, तब तक के लिए नमस्कार।